दोस्तों आप लोग कोई भी ऐप इंस्टॉल करने के लिए Play Store का यूज जरूर करते होइएगा, जहां से आप लोग भर भर के दिन रात जो है ऐप इंस्टॉल करते होइएगा और अपने फ़ोन में उस ऐप का जो है यूज करते होइएगा। मेरे भी फ़ोन में देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा एप्लीकेशन है जिसका यूज जो है मैं करता हूँ दिन रात, और ये सारे ऐप ना Play Store से ही जो है डाउनलोड हुआ है। तो आपके भी फ़ोन में Play Store से बहुत सारा ऐप डाउनलोड होता होगा या आप लोग करते होइएगा। लेकिन दोस्तों Play Store का एक खुफिया ट्रिक आपको नहीं पता है जिसका यूज करके ना आप अपने फ़ोन के बैटरी को पूरे बहत्तर घंटा के लिए जो है चला सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको Play Store का ऐसा ऐसा खुफिया ट्रिक बताऊंगा ना जिसको आप जो है दोस्तों चालू कर देते हैं तो फिर आप अपने फ़ोन के बैटरी को पूरे बहत्तर घंटा के लिए चला सकते हैं। मैं Play Store ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा एप्लीकेशन सब जो है यहाँ पे दिया हुआ है, जहाँ से मैं गेम का एप्लीकेशन हो या काम का एप्लीकेशन हो, सारे एप्लीकेशन को जो है दिन रात जो है डाउनलोड करता रहता हूँ। आप लोग भी करते होइएगा, इसमें हमारा कोई गलती नहीं है, आपका भी कोई गलती नहीं है। लेकिन यहाँ पे बैटरी आपको बचाना है तो Play Store के उस सेटिंग को बंद करना होगा या उस सेटिंग को चालू करना होगा जिसके बारे में आप जो है नहीं जानते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको Play Store से बहत्तर घंटा बैटरी कैसे चलाओगे यही ट्रिक जो है बताने वाला हूँ। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं तो आप इस ट्रिक को देख के ना चौंक जाओगे कि यार मुझे ये ट्रिक पहले से पता क्यों नहीं था। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि Play Store से हम अपने फ़ोन के बैटरी को बहत्तर घंटा कैसे चलाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो वीडियो आप देख रहे हैं ना उस वीडियो के नीचे देखिएगा तो आपको यहाँ पे एक लाइक वाला बटन दिखेगा, तो बटन दबा के आपको वीडियो को लाइक कर देना है। शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे इस वीडियो को शेयर कर देना है ताकि और भी लोग वीडियो को देख सके और अपने फ़ोन के बैटरी को बचा सके। नीचे कमेंट बॉक्स है, यहाँ पे आप लोग ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं उस शहर का नाम लिख के आपको भेज देना है। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि Play Store से फ़ोन के बैटरी को आप बहत्तर घंटा के लिए जो है कैसे चलाओगे। तो सबसे पहले आपको Play Store खोल लेना है। Play Store खोलने के बाद आपको यहाँ पे एक प्रोफाइल का आइकन दिखेगा जिसके ऊपर आपको टच करना है। वहाँ पे आप टच करोगे तो नीचे की तरफ आपको बहुत सारा सेटिंग जो है देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको मैनेज ऐप एंड डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आपको टच करना है। यहाँ पे टच करोगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कुछ सेटिंग निकल के आ जाता है। उसके बगल में आपको मैनेज का ऑप्शन दिख रहा है, जहां पे टच करोगे तो आपके फ़ोन में जितना भी ऐप इंस्टॉल है वो सारा ऐप यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ पे जो भी ऐप इंस्टॉल है वो देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन मैं दोस्तों यहाँ पे ये स्लीप टाइमर का ऐप है, अगर मैं इसको यहाँ से अनइंस्टॉल कर दूँ, देख सकते हैं यहाँ पे दो स्लीप टाइमर, तो एक को जो है मैं यहाँ से अनइंस्टॉल कर रहा है, अनइंस्टॉल कर दिए तो यहाँ पे तो नहीं देखना चाहिए, ठीक है।
इंस्टॉलेड ऐप में तो गायब हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक जो है सबसे भारी अपडेट है Play Store के अंदर जिसको आपको दूर करना है। यहाँ पे इंस्टॉल ऐप के ऊपर टच कर, यहाँ पे नोट इंस्टॉलेड ऐप पे टच करोगे ना तो जो भी ऐप आप इंस्टॉल करके डिलीट कर दिया है वो सारा का डेटा यहाँ पे आपको मिलेगा। और ये सब ना देखिए यहाँ पे सब ऐप है, पंद्रह एम बी, बीस एम बी, इकतीस एम बी, जितना भी ऐप आप इंस्टॉल करके डिलीट किए हुए सारा ऐप का जो है डेटा यहाँ पे मिलेगा, सारा ऐप जो है यहाँ पे आपको मिलेगा। अब ये सारे ऐप बैकग्राउंड में रनिंग रहता है, जिसके कारण आपके फ़ोन का बैटरी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है दोस्तों यहाँ पे डाउन होता है और आपको पता भी जो है नहीं चलता। देख सकते हो भर भर का ऐप जो है यहाँ पे भरा हुआ है, जो कि हम सारे ऐप को इंस्टॉल कर दिया है, अनइंस्टॉल कर दिया है, फिर भी यहाँ पे ये सारे ऐप जो है मेरे फ़ोन में ही जो है छुपा हुआ है और मैं यहाँ पे देख भी नहीं पा रहा हूँ। और यहाँ पे हम ट्रिक लगा के इसको देखे हैं तब पता चला कि यार ये मेरे फ़ोन में ये सब ऐप तो अभी भी दिखाई दे रहा है। तो क्या करना है, सारे ऐप के ऊपर आपको टिक करना है, ये सारे ऐप को ऊपर आपको टिक करना है। बहुत सारा ऐप मिलेगा, जितना आप डिलीट करोगे ना वो सारा ऐप आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको सारे ऐप पे जो है टिक कर देना। टिक करने के बाद आपको क्या करना है, मेरे में तो बहुत सारा है लेकिन मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ पे ज़्यादा सिलेक्ट नहीं करूँगा। 200 एमबी देख सकते हैं यहाँ पे खाली होगा। तो यहाँ पे डिलीट का बॉक्स है, डिलीट वाला बॉक्स पे जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पे रिमूव का ऑप्शन आएगा, यहाँ से हम रिमूव जो है कर देंगे। तो इस तरह से आपको भी अपने फ़ोन में सारे ऐप को सिलेक्ट, सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जो भी यहाँ पे ऐप अनइंस्टॉल ऐप है उस सबको सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट आपको कर देना है। तो ये हो गया पहला ट्रिक जहां से आप अपने फ़ोन के बैटरी को बचा सकते हैं। अब दूसरे नंबर का ट्रिक बताते हैं, Play Store के ही अंदर आपको आ जाना है, उसके बाद प्रोफाइल आइकन पे आपको टच करना है। प्रोफाइल आइकन पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा सेटिंग जो है निकल कर आएगा। तो आपको सेटिंग वाला आइकन पे टच करना है। सेटिंग आइकन पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको चार सेटिंग देखने के लिए मिलेगा। तो आपको दूसरे नंबर के सेटिंग पे पहले टच करना है, नेटवर्क प्रेफरेंस के। उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो ऑटो अपडेट ऐप है, आपको इसके ऊपर टच करना है। अब ऑटो अपडेट क्या है कि कोई भी एप्लीकेशन का अपडेट आता है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक अपडेट होगा। ऑटोमेटिक अपडेट होगा तो बैटरी भी खत्म होगा, डाटा भी खत्म होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे टिक लगा हुआ है, यहाँ पे टिक लगा हुआ है, तो इस पर से हटा के डोंट ऑटो अपडेट पे टिक कर देना है। इससे क्या होगा कि फ़ोन का बैटरी आपका काफ़ी ज़्यादा बचेगा। उसके बाद ऑटो प्ले वीडियो है, ये ऑटो प्ले वीडियो पे आप टच करोगे तो यहाँ पे आपको auto play video any time लिखा होगा। तो आपको क्या करना है, डोंट ऑटो प्ले वीडियो के ऊपर लाके टिक कर देना है। इससे क्या होगा कि इससे डाटा भी बचेगा, बैटरी भी जो है आपका बचेगा। तो ये हो गया दूसरे नंबर का ट्रिक। अब तीसरे नंबर का ट्रिक बताते हैं। ऊपर जनरल सेटिंग है ना, इसी के अंदर जो है आपको जाना है। वहां पे जाओगे तो यहाँ पे देखोगे तो नोटिफिकेशन सेटिंग मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको टच करना है। अब यहाँ पे देखोगे तो ये सारा नोटिफिकेशन आपके फ़ोन का ऑन रहेगा, ठीक है। ये सारा एप्लीकेशन और नोटिफिकेशन जो है ऑन रहेगा। अब Play Store से हमको क्या नोटिफिकेशन चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में जितना भी ऐप है उसका कोई भी अपडेट आएगा या कुछ भी आएगा तो वो नोटिफिकेशन आपको देगा। इससे लाइट जलेगा फ़ोन का और यहाँ पे वाइब्रेशन करेगा या आपके फ़ोन में साउंड जो ऑन होगा, नोटिफिकेशन साउंड वो ऑन होगा तो वो भी जो है यहाँ पे आवाज़ देगा। इससे बैटरी पे फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे 10 सेकेंड 5 सेकेंड के लिए ही आपके फ़ोन का लाइट ऑन हो तो उससे बैटरी आपका ज़्यादा शॉर्ट होगा। तो यहाँ पे क्या करना है, इसको आपको बंद कर देना है। जो भी नोटिफिकेशन है ये सबको बंद करना, हमको Play Store से कोई भी नोटिफिकेशन नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये बंद कर देना है। तो ये तीसरे नंबर की ट्रिक से आप अपने फ़ोन के बैटरी को काफ़ी ज़्यादा बचा सकते हैं। और चौथे नंबर की ट्रिक बताते हैं, अगर आप और भी ज़्यादा बैटरी बचाना चाहते हैं, आप Play Store में आते तो आप चाहते हैं कि ये मेरे व्हाइट मोड में Play Store ना ऑन हो, यहाँ पे डार्क मोड में ऑन हो, तो यहाँ पे थीम का ऑप्शन है, यहाँ पे आप Play Store को डार्क कर लीजिए। डार्क करने से ना फ़ोन का Play Store अगर डार्क हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा जो है आपके फ़ोन का बैटरी बचेगा। कोई भी ऐप इंस्टॉल करने आते हो तो यहाँ पे डार्क मोड में Play Store होगा, ऑन होगा और यहाँ पे आपके फ़ोन का बैटरी जो है काफ़ी ज़्यादा बचेगा। तो ये कुछ सेटिंग रहा Play Store का जिससे आप अपने फ़ोन का बैटरी को बचा सकते हैं। अब जाते जाते लास्ट में आपको एक सेटिंग बताते हैं Play Store का ही है, उससे आप अपने फ़ोन के बैटरी को और भी ज़्यादा जो है बचा सकते हो और बहत्तर घंटा चला सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, Play Store के ऊपर ना थोड़ा देर दबा के रखना होगा। अब थोड़ा देर दबा के रखोगे तो यहाँ पे आई बटन आएगा, आई बटन के ऊपर आपको टच करना है। उसके बाद ना Play Store के ऐप इन्फो में आप आ जाओगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऐप इन्फो के अंदर जो है हम आ चुके हैं। अब ऐप इन्फो के अंदर आपको नीचे की तरफ आपको बैटरी का ऑप्शन जो है देखने के लिए मिलेगा। तो क्या करना है, बैटरी वाला ऑप्शन पे टच करना है। अब यहाँ पे जब टच करोगे तो यहाँ पे आपको तीन मोड मिलेगा। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में ये भी मोड सेलेक्ट होगा या ये भी मोड सेलेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो आपको देखना है कि कौन सा मोड सेलेक्ट है। अगर ये दोनों सेलेक्ट मोड, अ, जो ऑन है तो समझिए कि गड़बड़ है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, रेस्ट्रिक्टेड मोड पे लाके रख देना है। अब देखिए यहाँ पे साफ लिखा हुआ है restricted battery use while the app running in background, मतलब कि अगर आप इस पे रख देते हैं तो यहाँ पे नोट वर्क एक्सपेक्टेड नोटिफिकेशन और डिले, मतलब कि आपके फ़ोन का बैटरी जो है काफ़ी ज़्यादा चलेगा। बैकग्राउंड में कोई भी ऐप रनिंग है तो उसको ऐप जो है बंद कर देगा, रनिंग नहीं रहेगा। तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है और टिक ला के जो है आपको छोड़ के बैक आ जाना है। इससे फ़ोन का बैटरी आपका काफ़ी ज़्यादा चलेगा, आप बहत्तर घंटा पूरे तीन दिन तक जो है चला सकते हैं ये कुछ सेटिंग करके। तो जो सेटिंग हम Hidden Settings Play Store के अंदर बताए है वो सेटिंग आपको अपने फ़ोन में कर लेना है। अगर करते हैं तो फ़ोन का बैटरी एक बार देखिए करके फ़ोन का बैटरी पूरे बहत्तर घंटा जो है आपका चलेगा ही चलेगा। सो गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जरा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा, काफ़ी पसंद आया होगा।